Praise the Lord. सभी भाई बहनों को हमारा प्रेमी सलाम। आज फिर से एक बार इस एपिसोड में हम आपके सामने आ रहे हैं भाई Francis का सातवां पॉइंट।
सातवां, विलियम ब्रैनहम की शिक्षा है कि पूरी दुनिया के क्रिश्चियन जो हैं अलग-अलग डिनोमिनेशंस में फंस चुके हैं और ये डिनोमिनेंस, डिनोमिनेशंस कुछ और नहीं बल्कि मार्क ऑफ द बीस्ट है। यानी कि जो प्रकाशित वाक्य में जो मोहर लगाने वाली बात की गई है मार्क ऑफ द बीस्ट, वो मार्क ऑफ द बीस्ट उन्हीं लोगों पर लगता है जो डिनोमिनेशन में, यानी कि जो कोई व्यक्ति वो मेथोडिस्ट है, पेंटेकोस्टल है या फिर कैथलिक है, कोई भी डिनोमिनेशन का हो, वो सभी के सभी जो है मार्क ऑफ द बीस्ट ले चुके हैं।
All the denominations are mark of the beast, ऐसा भाई ब्रैनम ने कहा। सो भाई Francis को मैं क्लियर करना चाहता हूं कि भाई ब्रैनम ने क्या कहा और उनका कहने का उद्देश्य क्या था और हमारे इर्द गिर्द आज क्या हो रहा है। Mark of the beast Bible क्या कहती है? मैंने पूरी छः पॉइंट, आपने जो भी बात भाई ब्रैनम के ऊपर इल्ज़ाम लगाया, भाई ब्रैनम ने ऐसा कहा, भाई ब्रैनम ने ऐसा कहा, भाई ब्रैनम ने ऐसा कहा, मैंने उसकी सारी बाइबल के उदाहरण आपको दिया और मैंने बाइबल से आपसे बात किया। भाई ब्रैनम ने कहा वह बात वो अपनी जगह है, उसकी बात सभी को समझ में नहीं आएगी। भाई ब्रैनम का संदेश केवल प्रभु ने अपने दुल्हन के लिए भेजा है, जो कि इस अंतिम दिनों के अंदर रैप्चर के लिए तैयार हो रही है, क्योंकि वो सातवां कलीसिया का दूत सातवां कलीसिया के लिए अपने चुने हुए लोगों के लिए एक संदेश उसने लेकर आया। इसीलिए उसका संदेश सब लोग नहीं समझते और आप जैसे व्यक्ति आधा अधूरा उनके संदेश को लेकर लोगों को गलत तरीके से आप पेश कर रहे हैं, जबकि आप भाई ब्रैनम की किताब लगभग 1100 से अधिक प्रिंटेड बुक्स है, उनमें से आप कौन सा मैसेज को पूरा पढ़ा? आप एक भी मैसेज की दावा करिए कि भाई ब्रैनम ने मैसेज में फलाने जगह में फलाना चीज कहा। आप उन लोगों की किताबें पढ़े होंगे, हम जानते हैं आप कौन सी किताब पढ़कर ये पॉइंट निकाले और इंटरनेट में आपने कहाँ कहाँ चेक किया कि भाई ब्रैनम के ऊपर ये झूठी सबूतों को इकट्ठा करने। अगर आप भाई ब्रैनम के मैसेज पढ़ते तो शायद खुदावंद आप पर अनुग्रह करता और सच्चाई जानने के लिए प्रभु आपकी आंखें खोलता। बाइबल कहता है अगर एक भविष्यद्वक्ता को तुम भविष्यद्वक्ता करके जानोगे तो उसका प्रतिफल तुम्हें मिलेगा। हमने उसको भविष्यद्वक्ता करके जाना, उसका प्रतिफल हमने पाया, पर आपने उसको एक कल्टिस्ट, एक झूठा प्रॉफिट करके कहा। अगर आपने नहीं समझे तो आप दूसरे को ये गलत संदेश ना पहुंचाए। आप पहले अच्छी तरीके से जान लो, क्योंकि आने वाले एपिसोड में मैं आपको उन महान परमेश्वर के दासों के विषय में बताऊंगा, जबकि मैंने इसकी यूट्यूब क्लिप आपके असिस्टेंट लोगों को मैंने भेजा है जो पिछले मेरे दिन मेरे से संपर्क में थे, कि भाई बेनी हिन ने भाई ब्रैनम के बारे में क्या कहा, पास्टर क्रिस ने भाई ब्रैनम के बारे में क्या कहा, परमेश्वर का महान सेवक भाई दिनकरन ने भाई ब्रैनम के बारे में क्या कहा। मैंने सारे क्लिप्स आपके असिस्टेंट मराठी अपोलोजिस्ट को भेजा था, पर उन्होंने कहा कि आप डायरेक्ट भाई Francis से बात करिए, मैं मीडिएटर नहीं हूँ। उसके बाद ये बात संपर्क में आई कि हमने आपका एक डिबेट देखा जिसमें भाई प्रभाकर बैठे हुए थे, तो हमने प्रभाकर को अप्रोच किया, बोला भाई Francis से हमारी मुलाकात करनी है, और उसने 29 जून, शायद ये डेट आपकी तरफ से उन्हें मिला होगा, हमने वो भी मंजूर करी। लेकिन भाई ब्रैनम के चाहने वालों ने बहुत से लोग मुझे आग्रह किया, पास्टर जी आप इनका जवाब दीजिए वीडियो में। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि Bible mark of the beast के बारे में क्या कहता है। प्रकाशित वाक्य 13 अध्याय उसका 18 वचन, Here is wisdom, let him that hath understanding count the number of the beast. उस पशु का अंक को जोड़ ले, और it is the number of a man, और वो एक मनुष्य का अंक होगा। And his number is six hundred three score and six, और उसका अंक होगा छः सौ छियासठ, सिक्स सिक्स सिक्स, जो कि आज ट्रिपल सिक्स के रूप में सारी मसीही दुनिया जानते हैं कि एंटीक्राइस्ट आने वाला है और सब ट्रिपल सिक्स का मार्क उस पर चढ़ेगा। जो कोई ट्रिपल सिक्स नहीं लेगा वो व्यवहार नहीं कर सकता, लेन देन नहीं कर सकता। इस तरीके के अनेक बातें चर्चा में हैं।
उदाहरण के लिए जब आधार कार्ड आई बनने में, तभी बहुत लोग यहाँ वहाँ चर्चा कर रहे थे मार्क ऑफ द बीस्ट है कि आधार कार्ड ले या ना ले, आधार कार्ड ले या ना ले। अभी वो चर्चा ख़त्म हो गई, सभी लोगों ने आधार कार्ड बना दिया, क्योंकि आधार कार्ड के बिना आपका ना बैंक लिंक होता है, मोबाइल लिंक होता है, इसीलिए सबको ज़रूरी जान पड़ा। अब मार्क ऑफ द बीस्ट को सब लोग भूल गए। उसके बाद आया कोरोना, जिसमें कहा कि वैक्सीनेशन लेना है या नहीं, ये भी मार्क ऑफ द बीस्ट है। इसमें बहुत से लोगों ने वैक्सीनेशन लिया नहीं। बहुत से लोग कहते हैं कि vaccination mark of the beast को दर्शाता है। बहुत से लोगों ने झूठे सर्टिफिकेट बनवाए, बोले वैक्सीनेशन नहीं लिए, हमने सर्टिफिकेट बनवा दिए। तो मार्क ऑफ द बीस्ट की चर्चा अलग-अलग तरीके से हो रहा है। आखिर मार्क ऑफ द बीस्ट है क्या? आप साइंटिफिक दुनिया में देखोगे तो मार्क ऑफ द बीस्ट को ऐसे रूप दिया जा रहा है कि वो तुम्हारे दाहिने हाथ में लगेगा और तुम्हारे माथे पे, या तो दाहिना हाथ या तो माथा। उसके लिए ऐसी चर्चा हो रही है कि अभी नया चिप निकला है, वो आपके राइट हैंड में बिठाया जाएगा या तो आपके माथे में यहाँ लगाया जाएगा, जिसमें आपकी सारी इंफॉर्मेशन होगी और वो इंफॉर्मेशन के द्वारा आपका पूरा बायोडेटा से लेकर बैंक से लेकर सब। मानो कि जब आपने वो चिप लगा दिया और आप जाकर कंप्यूटर के सामने खड़े रहिए तो कंप्यूटर आपका सारा चीज़ दर्शाएगा। मानो कि आप जाकर बैंक में खड़े रहिए तो वो अपने लिए आपका सारा एटीएम, पैसे वगैरह जो कुछ है सब उसके साथ में कनेक्टेड होगा, वो आपके बॉडी से ही चार्ज होगा। और बहुत सारे कंपनियां विदेश में इस चिप को लगवा दिए हैं, ऐसी भी चर्चा न्यूज़ में है। खैर, mark of the beast actually किस चीज़ को दर्शाता है? बाइबल कहती है, या रिच और पुअर, फ्री और bond, to receive a mark in their right hand और इन देयर फोरहेड्स। तो आपको मशीन में खड़ा करेंगे और ट्रिपल सिक्स छप लग जाएगी। इस तरीके से बहुत लोग बोल रहे कि वो नहीं लेना है, वो लेना है, या वो हाथ में लगवाना है या माथे में लगवाना है, हमारा सारा कंट्रोल उसके हाथ में चली जाएगा। पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भाई ब्रैनम ने मार्क ऑफ द बीस्ट के बारे में क्या कहा।
Israel and church part 1, इस मैसेज के अंदर जो कि 53 में उन्होंने प्रचार किया, they are going to have a confederation of churches. भाई ब्रैनम ने मार्क ऑफ द बीस्ट के बारे में ऐसा कहा कि they are going to have a confederation of churches. भाई फ्रांसिस, आपने कहा कि सभी संस्थाएँ मिलकर एक जगह आएगी, एकत्रित होगी और वो सब मार्क ऑफ द बीस्ट होगा, ऐसा भाई ब्रैनम ने कहा। मैं आपको प्रूफ देता हूँ कि भाई ब्रैनम ने जो कहा वो कितना सच है, उसका मैं आपको सबूत देता हूँ। The Churches of Christ of America is already confederating with all their churches, and they are going to have a band here someday that will shut out to fight communism, which will hook up with Catholicism, with Protestant Church and the Catholic Church together. And the interdenominations who stand out for the truth and get away from the dogma that they got will be persecuted. नबी कहता है कि एक चर्च की कन्फेडरेशन होगी और सभी लोग एकत्रित आएँगे, उसमें से कुछ लोग बाहर निकलेंगे और वो उसमें शामिल होना ना चाहेंगे, पर वे सताए जाएँगे। The mark of the beast, the seal of God, the showdown will soon come. Mark of the beast and the seal of God. Now, what is the seal of God? Ephesians chapter 1 verse 13. जब तुमने सत्य का वचन सुना, तुम पर पवित्र आत्मा की छाप लग गई। पवित्र आत्मा का छाप दिखने में नहीं आता या दिखाई नहीं देता। अगर मैं आपसे पूछूँ आप मुझे पवित्र आत्मा का छाप दिखाओ, तो ये कोई स्टैंप नहीं है जो आपके ऊपर स्टैंप लग गया कि इसको पवित्र आत्मा मिल गया। ये इनविजिबल है। जब खुदावंद का छाप ही इनविजिबल है तो शैतान कैसा विजिबल छाप देगा? वो भी अपना छाप को इनविजिबल रखा हुआ है, पर छाप लग रही है आपके ऊपर, दिखाई नहीं दे रहा। जैसे पवित्र आत्मा की छाप लग रही है, दिखाई नहीं दे रहा। सो भाई ब्रैनम कहते हैं एक कन्फेडरेशन आएगी, सब चर्च को एक एकत्रित करेगी, उसमें से जो बाहर निकलना चाहते हैं वे सताओ और उनके ऊपर उपद्रव होगा। And brother, if that's not there, you will be deceived as sure as the world, because it will look so nice. बोलते हैं कि अगर आप पवित्र आत्मा से मुद्रित नहीं है तो आप फंसाए जाएँगे, क्योंकि वो इतना करीब दिखाई देगा सच्चाई के, आप धोखे में आ जाएँगे।
नेक्स्ट मैसेज में क्वेश्चन आंसर नंबर 154 में नबी ने कहा, this on NRA, I said that's not the mark of the beast, certainly not. It's a religious boycott. Not that I said it's just a forerunner to the get the people ready and knowing that this beginning right here is the beginning of sorrow. जैसे कोरोना काल आ गई थी, लाखों की मौतें हो गई, ये सब संकट काल का आरंभ है। ये संकट काल नहीं, संकट काल का आरंभ है। ये सब निशानी जो है ये रैप्चर के पहले होने वाली घटनाएँ हैं। नबी कहता है कि जो actual mark of the beast होगा, it will be a religious boycott, मतलब धार्मिकता से संबंध होगा। और बॉयकॉट का मतलब वो किसी ऐसी चीज पर रोक लाएँगे, अगर आप उनके साथ शामिल ना हो या उनकी बात ना माने तो वो आपके ऊपर रोक लाएँगे, उसको कहते हैं आपके ऊपर वो बॉयकॉट करेंगे। तो ये होता है सब चर्चेस एकत्रित होना। मैं आपको सिर्फ इतनी बात बताऊंगा, बाकी आप समझ जाएंगे। मेरे सुनने वाले सभी श्रोताओं को मैं कहता हूं कि ये बात गौर से सुनिए कि भाई ब्रैनम का उद्देश्य क्या था। World council of churches, WCC। अब वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेस के अंदर पूरी दुनिया की कलीसियाएं एकत्रित होगी। इनका निशानी है एक बोट जो पानी पर तैर रही है और उस पे एक क्रूस। ये कहते हैं कि पानी जो है वो जनजाति को दर्शाता है, प्रगटीकरण 17 अध्याय का 15 वचन। और हम सब लोग मिलकर एक बोट में बैठे हैं जिसमें क्रूस है, मतलब हम क्रिश्चियनिटी को दर्शा रहे हैं। और ये संसार के ऊपर हम लोग सब मिलकर एक बोट में जाएंगे, वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेस। अब इसमें दुनिया के सभी चर्चेस लोग इकट्ठे हो रहे हैं। अब नबी भाई ब्रैनम ने यह बताया कि सब लोग इकट्ठे होंगे, सब लोग जाएंगे, एक जगह बैठेंगे। और आप बोलते हैं कि भाई ब्रैनम कहा कि सब लोग एक जगह आएंगे और वो मार्क ऑफ द बीस्ट होगा। बिल्कुल वो मार्क ऑफ द बीस्ट होगा, क्योंकि जब ये लोग सब एकत्रित आते हैं, ये world council of churches world war 2 के बाद वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेस 1948 में आए।
वर्ल्ड, वर्ल्ड वॉर वन का परिणाम और वर्ल्ड वॉर टू का परिणाम देखकर ये सभी दुनिया के बड़े-बड़े लोग एकत्रित आकर इस संस्था का स्थापना किया। इस संस्था का स्थापना करने का उद्देश्य क्या था? इस संस्था का स्थापना करने का एकमात्र उद्देश्य, आप कोई भी डॉक्ट्रिन को फॉलो कर सकते हैं, आप सिर्फ हमारा मेंबर होइए। मतलब आप रोमन कैथोलिक, आप प्रोटेस्टेंट या आप और कोई भी संस्था को लीजिए, आप अपना प्रचार करिए, आप अपना डॉक्ट्रिन मानिए, अब उस पर कोई रोक नहीं लाएँगे, लेकिन आप हमारा मेंबर बनिए। यह है डब्ल्यूसीसी का मूल कंसेप्ट। वेटिकन सिटी जो अभी डब्ल्यूसीसी के अंदर एक लीड रोल को ले रहा है, जैसे कि मैंने आपके सामने रखा, Pope, World Council of Churches leaders discuss war and divisions. अभी हमारा जो पोप साहब है, पोप Francis, इनके साथ में वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेस बैठकर वॉर के बारे में, डिविजन्स के बारे में डिस्कशन हो रही है। ये World Council of Churches Pope के पास क्यों गए और पोप के साथ में क्या वार्तालाप ये लोग कर रहे हैं? देखिए, पोप साहब ने कितने लोगों को इकट्ठा किया, पूरी वर्ल्ड के क्रिश्चियनिटी को, इसमें सीरियन मलाबार से लेकर ऑर्थोडॉक्स से लेकर जितने लोग कैथोलिक से संबंधित रखे थे पहले बाहर निकले थे, और अन्य जो डिनोमिनेशन से सब लोग पोप के पास जाकर एकत्रित हो रहे हैं और वन वर्ल्ड रिलीजन की बात हो रही है। अब वॉर के डिस्कशन, आने वाले जगत की सारे सारे डिस्कशन। सबसे पहले लूथरन ग्रुप बना था रोमन कैथोलिक से बाहर निकलने के बाद, और ये हुई 1500 सदी में। लूथर ने 95 थीसिस जाकर चर्च के दरवाजे में ठोक दिया और कहा 31 अक्टूबर 1517 में, it makes clear that the church is no way, shape or form ready to give up its power without fight. A little lesson in the history. The monk Martin Luther, who was from 1483 to 1546, is frustrated by the Catholic Church practice of selling indulgences. Luther क्यों भड़क उठा?
कि ये पादरी साहब लोग पैसे लेकर गुनाहों को माफी दे रहे हैं, इंडल्जेंस, पैसे दो पाप की क्षमा ले लो। यीशु मसीह ने क्रूस पर खून किसके लिए दिया? और बाइबल कहता है इब्रानी 9:22, खून बहाए बिना प्रायश्चित नहीं है। लेकिन यहां पर पैसे देखकर प्रायश्चित करना शुरू हो गया। मरे हुए लोगों को स्वर्ग भेजने के लिए शुरुआत हो गई। मरे हुए संतों को मध्यस्थ मिलाकर प्रार्थना करना शुरुआत हुआ। ये सब घटनाओं को देखकर लूथर ने प्रोटेस्ट किया और 1500 सदी के दरमियान जो लोग लूथर के बाहर निकले उन्हें प्रोटेस्टेंट कहा गया। अब ये प्रोटेस्टेंट लोग जो बाहर निकले, ये मूर्ति पूजा से तो बाहर निकले, शेष डॉक्ट्रिन इनका एक जैसे ही था। अभी भाई मैं Francis आपको एक सवाल पूछता हूं, ये मार्टिन लूथर जिसने रोमन कैथोलिक को 15 सदी में छोड़कर बाहर निकला और दरवाजे में 95 थीसिस लगा दी और बोला कि मुझे इसका जवाब दो, तो फिर आज ये लूथरन चर्च वाले जाकर पोप से मिलकर एग्रीमेंट साइन करके एक हो गए लोग। क्या हुआ इनको? 500 साल के बाद ये लोग फिर से जाकर पोप के साथ बैठकर एग्रीमेंट कर रहे और कह रहे कि अभी हम सब एक हैं। फिर लूथर निकला क्यों था बाहर? जो चर्च में हो रही थी उससे वो खेदित हुआ और उसने इनका विरोध किया, बाहर निकला, प्रोटेस्ट किया, उसके नाम प्रोटेस्टेंट पड़ गई। और आज आप और हम जो कैथोलिक के बाहर है हमें प्रोटेस्टेंट कहते हैं। ये प्रोटेस्टेंट शुरुआत लूथर के समय हुआ और यही लूथर के बंदे लोग आज वापस पोप के साथ जाके साइन करके बैठे। भाई Francis, भाई ब्रैनम ने क्या कहा? सभी लोग एक जगह आएंगे। अरे सबसे पहले जो कैथोलिक से निकला वो बंदा आ गया, जुड़ गई। अब मैं आपको ये तस्वीर दिखा रहा हूं कि इसमें देखिए कितने चर्चेस लोग एकत्रित हुए हैं। वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेस के पार्लियामेंट के अंदर लगभग 700 से अधिक सीट है। इतने मेंबर्स लोग, चर्चेस लोग उनके साथ शामिल हो रहे हैं। एक जगह बैठकर वो लोग चर्चा कर रहे हैं। आप तो जानते होंगे कि आज 40,000 से भी अधिक डिनोमिनेशंस है, लेकिन वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चर्चेस को अब डालकर गिनिए कि कितने लोग उसमें शामिल हो गए। बड़े से बड़े लोग।
और फिर भाई ब्रैनम ने जो बोला था कि सब लोग एक कन्फेडरेशन के अंदर आएंगे और वो मार्क ऑफ द बीस्ट होगा। जितने लोग कैथोलिज्म से बाहर निकले थे वे सारे के सारे पोप साहब के पास जाकर एग्रीमेंट साइन करके सब लोग एक हो रहे हैं, जो कि वन वर्ल्ड वन रिलीजन की तरफ में लेके जा रहा है हमें। The Catholic Church and the world religions, इसमें इस्लाम के लोग भी आ रहे, अफगानिस्तान से लेकर बड़े-बड़े इमाम लोग, सारे अरब देश के लोग, सब लोग जाकर पोप के साथ बैठकर, यहाँ तक हमारे हिंदुस्तान से भी हिंदू लोग और बुद्धिस्ट लोग, मॉन्क लोग, सब जाकर पोप के साथ बैठकर वन वर्ल्ड रिलीजन के लिए एकत्रित हो रहे हैं। मसीह में मेरे प्रिय लोगों जो इस बात को सुन रहे हैं, ये बहुत भला बात है कि भाई Francis ने उस बात को लेकर ये पॉइंट, सातवां नंबर का पॉइंट ब्रदर ब्रैनम ने गलत बोला कि सब लोग जाएंगे मार्क ऑफ द बीस्ट। अगर प्रभु का अनुग्रह आने वाले एपिसोड के अंदर में मार्क ऑफ द बीस्ट एक मनुष्य का अंक है और वो अंक किसके नाम से निकलता है मैं वो भी आपको बताऊंगा। और ये सभी लोग जाकर उसी के साथ जुड़ रहे हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा कि मार्क ऑफ द बीस्ट में ये सभी लोग कैसे जाके जुड़ रहे हैं। भाई ब्रैनम ने गलत नहीं बोला, वो ये बीसवीं सदी का भविष्यद्वक्ता है। आज से पचास साल पहले उसने इस बात का जिक्र किया कि सब लोग एकत्रित होकर आएंगे। क्या वो वचन आपको आइजाया का याद आ रहा है? चौथी अध्याय पहला वचन आप पढ़ के देखिए। And in that day, in that day मतलब आने वाला दूसरे एक दिन की बात कर रहा है, ये उस समय की बात नहीं जो आइजाया का टाइम था। In that day seven women shall take hold of one man. सात औरतें एक पति को, एक आदमी को पकड़कर कहेंगे हम अपना खाएंगे, हम अपना पहनेंगे, हमें केवल तेरा नाम चाहिए कि तू हमारा पति है। And take away our reproach, ताकि हमारा निंदा दूर कर दे। आपको नहीं लग रहा है कि इतने सारे कलीसिया मिलकर हम सब एक ही पुरुष यीशु मसीह के लोग हैं, पर डब्ल्यूसीसी का डॉक्ट्रिन क्या है? तुम अपना प्रचार करो, तुम अपना खाना खिलाओ, खाली हमारा मेंबर बन के रहो कि तुम डब्ल्यूसीसी के मेंबर हो। यही तो बाइबल कहती है। सात औरत, औरत हमेशा स्त्री कलीसिया को दर्शाती है। सात औरतें यानी सात कलीसिया मिलकर एक आदमी को पकड़कर कहेंगे तू हमारा पति बन के रहे। मतलब खाली हम क्रिश्चियनिटी है, जीसस को मानते हैं, करेंगे अपना, चलेंगे अपना, खाएंगे अपना, मानेंगे अपना, डॉक्टर अपना, अपनी मनमानी करेंगे हम, पर एक है कि हम क्रिश्चियन कहलाए, क्राइस्ट क्रिश्चियन कहलाए। आप जानते ये सात औरत कौन है? प्रकाशित वाक्य पहले अध्याय का 10 और 11 वचन में पढ़िए। ये सातों कलीसिया को प्रभु ने बोला लिख कर भेज दे। और ये सातों कलीसिया को प्रभु ने क्या संदेश दिया? प्रगटीकरण 2 और 3 अध्याय को पढ़कर देखिए कि ये सातों औरत क्या कर रही है। बाइबल में जहां भी औरत को दर्शाया गया कलीसिया को दर्शाया जाता है। तो ये सात औरत क्या कर रही है जरा ध्यान से देखिए। और भाई ब्रैनम ने क्या कहा, ये लोग सब मिलकर एक एकत्रित होंगे और वो मार्क ऑफ द बीस्ट होगा। मैं तो आपको आगे चल के ये भी बताने वाला हूँ कि ये सब लोगों के ऊपर मार्क ऑफ द बीस्ट कैसी लग गई। ये कोई दाहिने हाथ में स्टैंप लगने वाला है, माथे में स्टैंप नहीं लगने वाला है। नबी कहता है it will be a religious boycott. ये धर्म से संबंधित होगा और इसका पूरा खुलासा, पूरा ब्यूरो हमारे पास में है। मैं समझता हूं कि सातवां पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा कि भाई ब्रैनम ने जो कहा वो हो रहा है। 1948 से ये शुरू हो गई है और सब लोग उसके मेंबर बन चुके हैं। जो लोग उसके मेंबर नहीं बनेंगे वे ही लोग रैप्चर में जाने वाले हैं। जब प्रभु यीशु आएगा बादलों पर उठा लिए जाएंगे। जो उसके मेंबर बनेंगे वो संकट काल के अंदर जाने वाले लोग। आप रैप्चर को मिस कर देंगे। मेरे मसीह में प्रिय भाई बहन, बात को बड़े गंभीरता से ले लेना। और ये बातें हम आपको कहने के लिए एक अच्छा मौका ये है कि जितने भाई Francis ने पॉइंट्स बोले उसके माध्यम से इसका एक एक जवाब भी आपका पास आएगा। नेक्स्ट एपिसोड 8 में हम जल्दी ही आपके सामने आएंगे। खुदावंद आपको आशीष दे। धन्यवाद। God bless you.